Everyone, welcome to Enlighten Brains. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे passing marks in IGNOU examination. अगर आप भी इग्नू के स्टूडेंट हैं तो आपको पता होना चाहिए कि इग्नू यूनिवर्सिटी में कितने मार्क्स को Passing marks कंसिडर किया जाता है। सो, आज की इस वीडियो में हम डिटेल में इसी बारे में बात करेंगे। But before we begin, if you wish to connect with me on Instagram और Twitter, you can follow me, the link is in description box. So चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं bachelor degree वाले स्टूडेंट से। अगर आप bachelor degree के स्टूडेंट हैं और आपका 50 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर आया था तो आपके लिए कंपलसरी है 18 मार्क्स को स्कोर करना, और अगर आपका क्वेश्चन पेपर 100 मार्क्स का आया था तो आपके लिए कंपलसरी है 35 मार्क्स को स्कोर करना। ये मेजॉरिटी ऑफ bachelor degree वाले जो प्रोग्राम है उसके बारे में है। The second is master degree वाले स्टूडेंट। अगर आपका 50 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर आया था तो आपको 20 मार्क्स उसमें से स्कोर करना कंपलसरी है, और अगर 100 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर आया था तो उसमें से आपको 40 मार्क्स जो हैं वो स्कोर करने पड़ेंगे। अब इसमें से हमारे पास कुछ एक्सेप्शंस भी हैं, जैसे कि BCA। अगर आप BCA वाले स्टूडेंट हैं तो आपको 100 में से 40 मार्क्स स्कोर करने पड़ेंगे। सिमिलरली BLIS वाले अगर आप स्टूडेंट हैं तो भी आपको 100 में से 40 मार्क्स स्कोर करने पड़ेंगे। अगर आपका इनके अलावा कोई और प्रोग्राम है और आप खुद से कंफर्म करना चाहते हैं कि आपके कितने मार्क्स होने चाहिए पास करने के लिए किसी भी एग्जामिनेशन को, तो आप अपनी प्रोग्राम गाइड को चेक कर सकते हैं। अगर आपने हार्ड कॉपी, अगर आपको इग्नू की तरफ से हार्ड कॉपी में प्रोग्राम गाइड मिली है तो आप उसमें से भी चेक कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप इग्नू की ऑफिशियल साइट के ऊपर जाइए जो है ignou dot A C dot in. यहाँ पर आपको सर्च की ऑप्शन मिलेगी, इसमें सिंपली अपने प्रोग्राम का नेम डालिए और लिख दीजिए प्रोग्राम गाइड। उसके पीछे आपको आपकी प्रोग्राम गाइड का लिंक मिल जाएगा, क्लिक कीजिए और अपनी जो Passing marks हैं उसमें से आप चेक कर सकते हैं। सो, ये तो हुई कुछ एक्सेप्शंस वाली बात, और अगर आप कंफर्म करना चाहते हैं अपने मार्क्स को। अब बात करेंगे उन स्टूडेंट्स के बारे में जिनको ग्रेड्स में पास किया जाता है, जैसे कि डिप्लोमा इन क्रिएटिव राइटिंग वाले स्टूडेंट हैं तो उनको ग्रेड्स में पास किया जाता है। सो, आपके लिए अगर आप A Grade चाहते हैं तो आपको 80 या फिर उससे अबव मार्क्स को स्कोर करना पड़ेगा। अगर आप बी ग्रेड चाहते हैं तो आपके लिए 60 से लेकर 79 मार्क्स आपको स्कोर करने पड़ेंगे। अगर आप सी ग्रेड चाहते हैं तो 50 से लेके 59 मार्क्स स्कोर करने पड़ेंगे। उसके बाद 40 से 49 आप ये सारी देख सकते हैं, इसको आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर ये तो आपकी जो आपकी मार्कशीट आएगी उसमें भी आपको दिखाई पड़ जाएंगे।
अब बात करते हैं असाइनमेंट्स की। जैसे कि आप जानते हैं कि इग्नू में आपको एग्ज़ाम में अपीयर होने से पहले असाइनमेंट्स को सबमिट करना पड़ता है। सो, असाइनमेंट्स में आपको 35 मार्क्स जो हैं वो स्कोर करना कंपलसरी है। अगर आप 35 से 34 भी स्कोर करते हो तो भी वो एक्सेप्टेबल नहीं होगा। और अगर आप पूरे 35 स्कोर कर लेते हो, आपके ज़्यादा नहीं आते हैं, आप 35 स्कोर कर लेते हो तो वो एक्सेप्टेबल है। अगर आप फेल हो जाते हो असाइनमेंट में तो आपको उसको रीसबमिट करना पड़ेगा, उसको आपको दोबारा से बनाना पड़ेगा। सो, ये तो हुई असाइनमेंट्स की बात। आई होप इस वीडियो में आपके ऑलमोस्ट सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे, बट अगर फिर भी कोई डाउट पेंडिंग है तो आप उसको कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। Thank you so much for watching. Please do subscribe this channel for more such updates. Thank you.